आम नमस्षिवाए दोस्तों हर हर महादेव छे वक्ति ग्यान चैनर में आपका स्वागत है कैसे हैं आप आपके स्वस्थ जीवन की मंगल कामना करते हुए आज बात करते हैं पिरदीर निस्राग जी के मुखार विन्द से सरल वा अच्वी को पाए आपका कोई भाव है आपके हिरदाय की कोई बात है जो बहुत दिनों से लगे हुए हो और बाबा हो सकता है कि किसी कारण बस पूरण ना हो रहा हूँ कई लोग कैवी देते हैं गुरुदेयों कोई काते है अब जैसे आज कोई कह रही थी बच्ची कि मैंने श्यू महव पुराण में अश्यूपति ब्रत सुना और उसको करा उसका लाब मुझे मिला मेरे पती ने भी करा उसका भी लाब मुझे मिला पर एक काम गुर्देव ऐसा अटका हुआ है कि वो काम हम करना चाह रहे हैं ब्रत भी कर लिया अनुष्ठान भी कर लिया और फिर भी वो ब्रत के कारणवश भी वो कारे नहीं हो रहा तो समझना कि कोई कारे बड़ा भारी होगा और बाबा उसको कर नहीं रहा है या कोई काम अटक रहा है तो हमने पहले भी कहा ये बीच की जो पत्ती है ये देव अधिदेव महादेव ये ब्रह्मा ये विश्ण इन दोनों पत्ती के मिलन से लेकर इस पत्ती के बीच की जो डंडी है ये नीचे की डंडी का वर्णा नहीं कर रहा है इन दोनों पत्तियों के बीच में जो डंडी है बची होगा जो तीनों के बीच में एक डंडी का जो भाव है ये माता जगजन्नी, जगदंबा, माता पारवती है इस रंडी के नीचे का जितना भाग है यह 33 कोटी देवताओं को दरशा था पिछले वर्ष की श्रावन की कथा यदि आप निकालेंगे और उसको पेच पर जाकर आप सुनेंगे तो आपको प्राप्त होगा कि उसमें भी कहा था कि जब आप पशुपति वरत कर रहे हो या अपने नियम उठा रखा है और वो कारे आपका होई नीरा आपने दो बार पशुपति वरत कर लिए आपने ये कर लिए आपने प्रदोश कर लिए आपने सोंबार कर लिए आपने सारे अनुष्ठान कर लिए बहुत सारे उपाई भी करे तो भी नहीं हो रहा है तो इस मुराद शिग्र तीन महीने के अंदर पूरा करही देता है हम आसा करते हैं कि भगवान सीव आपकी सभी मनो कमना पूर करें इस उपाय को करना न भूलें आज बस इतना ही फिर मिलते हैं नेस्ट वीडियो में दोस्तो वीडियो अच्छी लगी हो तो सस्काइब और लाइक जरूर करें ओम नवस्चिवाई दोस्तो